Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे सारे फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी लोग? मजे में हो ना? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज डेट है 21 अप्रैल और डे है ट्यूसडे। आज के इस व्लॉग में मैं आप सभी के साथ एक खास रिक्वेस्टेड रेसिपी पूरी करने वाली हूँ। आइए देखते हैं मेरा आज का व्लॉग।
इन दिनों lockdown की वजह से सुबह नाश्ते की किसी को कोई जल्दी नहीं रहती है, तो इसीलिए मैं अपने हिसाब से सुबह के सारे रूटीन में काम करती हूँ, जैसे सफाई करना है और नहाना है, देव पूजा करना है। और अब मैंने उबले हुए आलू का छिलका निकाल रही हूँ मैं, और ये उबले हुए आलू जब छिलका निकल गया है तो इनको मैं कद्दूकस कर लूँगी। कद्दूकस करने से आलू में गुठलियाँ नहीं रहती हैं, पूरा अच्छे से आलू मैश हो जाता है। कई बार हम लोग आलू को फोड़ते भी हैं तो कुछ मोटे-मोटे से भी रह जाते हैं, तो ये छिलका निकाल करके कद्दूकस किया हुआ है। और अब मैंने कढ़ाई में तेल गरम किया है, तो 2 से 3 चम्मच तेल गरम कर लेंगे। मैंने लिया है बारीक कटी हुई लहसुन, हरी मिर्ची, राई और खड़ा धनिया, खड़े दाने होते हैं धनिया के, तो सबको एक एक करके तेल में डालेंगे और फ्राई करेंगे। पहले मैंने लहसुन और हरी मिर्ची डाली है, फिर राई और धनिया डाला है, थोड़ा सा हींग भी डाल दिया है तेल में। तो अब तड़का लग गया है, सबको एक बार मिक्स कर लेंगे और तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब 1 चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ डाला है, इसे भी डाल करके भून लेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और बस अब आलू डाल देंगे। तेल में हल्दी डाला तो थोड़ा सा भी डाला हल्दी तो कलर बहुत सुंदर सा आता है। अब मैश किए हुए आलू डाल करके भी मिक्स कर लेंगे। सिर्फ हमने हर हरा धनिया, ये हरी मिर्ची, अदरक और खड़ा धनिया, हींग, यही चीज़ें डाली हैं और सिर्फ हल्दी डाल करके, ज़रा सा हल्दी डालते हैं, मतलब ये लाइट येलो कलर का आलू दिख रहा है, ठीक इसी तरीके का होना चाहिए। और अब मैंने इसमें नमक स्वाद के अनुसार डाला है, नमक डाल करके भी मिक्स कर लेंगे। तो बस सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं और आंच को मीडियम है, आलू को हमें भूनना है। सब अच्छे से मिक्स कर लें, नमक भी डालने के बाद अच्छे से पूरे में मिक्स हो जाए, एक जगह जमा नहीं रहे। अब मैंने एक नींबू का जूस निकाला है, वो डाल दिया है। लेमन जूस डालने से हल्का सा खट्टापन आता है और हरी मिर्ची का तीखापन जो होगा ही इस, अ, मसाले में, और ये मिक्स कर लेंगे।
और जब ये अच्छे से भुन जाता है, लग रहा है कि आलू अच्छे से भुन गया है, क्योंकि कुछ मिनट इसको पकाना भूनना ज़रूरी है। आलू बॉयल है लेकिन मसाले के साथ में अच्छे से भुन जाए। फिर लास्ट में डालेंगे हरा धनिया कटा हुआ। बाकी के हमने सूखे मसाले कोई नहीं डाले हैं, ना गरम मसाला डाला है, ना धनिया पाउडर डाला है, और बस हरी मिर्ची का ही तीखापन है इसमें। अब मैंने आंच बंद कर दिए हैं। हरा धनिया डाल करके भी एक बार सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू भुन जाता है तो आपको भी लगता है कि इसमें मतलब ऐसा ड्राइनेस लगती है। अच्छा सा मसाला भुनने के बाद किसी भी दूसरे बर्तन में निकाल करके साइड में रख लेंगे। अब मैं दूसरे बड़े बर्तन में बेसन डाल रही हूँ, तो करीब दो ढाई कटोरी जितना बेसन लेंगे। ये घर का पिसा हुआ बेसन है और इसमें ज़रा सी हल्दी डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे चुटकी भर, और नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। मैंने इसमें दो से तीन चम्मच जितना चावल का आटा डाला है और पानी डाल करके अब इसको घोल लेंगे। हमें बहुत गाढ़ा सा घोल नहीं बनाना है और बहुत पतला, एकदम पतला सा भी घोल नहीं बनाना है। तो पानी डालते हुए इसका अच्छा सा मीडियम थिक बैटर बनाएंगे। और अब हम एक चुटकी इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डाल करके पूरे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए, इस तरीके का बैटर होना चाहिए, मतलब गाढ़ा भी नहीं हो और पतला भी नहीं हो। अच्छी कोटिंग होनी चाहिए मसाले में और मोटा-मोटा सा बेसन नहीं रहना चाहिए। अब इसे ढक करके कुछ मिनट रखते हैं बेसन को घोलने के बाद, और तब तक हम ये आलू के बॉल्स बना लेंगे। मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाने हैं, सारे बॉल्स सेम साइज़ के बने, इस बात का ख्याल रखें। और उसको हल्का सा फ्लैट कर लें, गोल गोल जब बॉल्स बनाते हैं। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखेंगे और जो हरी मिर्ची हैं वो साफ़ हैं, ड्राई हैं, उनमें नाइफ़ से कट का निशान लगाना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। आप कभी मिर्ची फ्राई करें तो नाइफ़ से उसको कट ज़रूर लगा लें। तो बस जब तक तेल गरम हो रहा है, अब हमने एक एक बॉल को इस तरीके से बेसन में डिप कर लेना है। डिप करने के बाद प्रॉपर अच्छे से चारों तरफ कोटिंग लग चुकी है बेसन की और उसको संभाल के डीप फ्राई करेंगे। मोटा मोटा बेसन नहीं होना चाहिए, मैं फिर कह रही हूँ, क्योंकि फिर वो अच्छे से फ्राई नहीं होता है तो अंदर का बेसन कच्चा कच्चा लगता है। और चूँकि घरों में हम लोग बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालते हैं कढ़ाई पे कि वो पूरा डूबा हुआ रहे, तो उसे फ्राई करने में दिक्कत होती है। इसीलिए अगर आपका बेसन का घोल मीडियम थिक है तो अच्छा है। और अब इसे संभाल करके पलट लेंगे, क्योंकि हमें दोनों ही साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छा सा सेकना है इन वड़ों को। मतलब इसको Vada Pav बनाने वाली हूँ मैं। वैसे इसको यूपी में आलू वड़ा कहते हैं या फिर है ना आलू वड़ा बोलते हैं, समोसा और आलू वड़ा ऐसे मिलता है ना, और यहाँ पर महाराष्ट्र में इसी वड़ों को पाव के संग खाते हैं। तो बन रहे हैं Vada Pav. यहाँ भुसावल में भी एक दो शॉप्स हैं जहाँ काफ़ी फेमस है। <laughs> एक दो बार बताया ना मैंने, शुभम को बड़ा पसंद है Vada Pav. और हरी मिर्ची भी साथ में डाल देंगे जब अच्छा सा लग रहा है कि हाँ भी फ्राई हो गया है तो साथ में हरी मिर्ची जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। और कट करके लगा लगा डाल के फ्राई करते हैं नाइफ़ से मिर्ची को, तो तेल चटकता नहीं है। बनता अगर आप खड़ी लाल हरी मिर्ची डाल के फ्राई करो ना तो फटती हैं तेल में, और जब वो फटती हैं तो तेल के छींटे पड़ते हैं हम लोगों के, मतलब कहीं पे भी लगते जल सकते हैं। इसीलिए हमेशा नाइफ़ से कट करके हरी मिर्ची फ्राई करें। तो हरी मिर्ची निकाल ली है मैंने, और ये आलू वड़े भी फ्राई हो चुके हैं दोनों ही साइड से अच्छे से, उनको भी निकाल लें प्लेट में। और तब तक मैंने दूसरा जो बचे हुए हैं वो भी डाल दिया है। इनको भी ठीक उसी तरीके से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए पलट करके, और मीडियम आंच रखेंगे, बहुत तेज़ आंच रखा ना तो ऊपर से एकदम से तुरंत ही वो डार्क ब्राउन हो जाएंगे, बेसन का है वड़े, तो अंदर वाला फिर वो अच्छे से फ्राई नहीं होगा। तो सारा मैंने मीडियम आंच में अच्छे से फ्राई किया है और ये प्लेट में निकले रखे हैं। अब पाव लेंगे, ये Homemade Pav हैं, मैंने घर में बनाए हैं। तो पाव के बीच में चटनी लगाते हैं, मूंगफली की चटनी, यानी कि एक वो जो मैंने रेसिपी एक बार शेयर कर चुकी हूँ एक दो बार, पीनट ड्राई चटनी होती है। इसमें लहसुन, लाल मिर्ची है और मूंगफली के दाने भुने हुए और नमक रहता है, ऊपर से तेल हल्का सा डालते हैं। तो ये पीनट चटनी स्प्रेड कर लेंगे पाव के में, और फिर ये बीच में रखे जाते हैं वड़े पाव और हरी मिर्ची के साथ खाते हैं। तो ये है महाराष्ट्रियन स्पेशल Vada Pav, जो कि Homemade Vada Pav है, बहुत ही टेस्टी है, आलू बहुत अच्छा है इसका और तीखा चटपटा सा रहता है। इसके साथ सॉस की ज़रूरत नहीं होती है, हरी मिर्ची के साथ खाते हैं। महाराष्ट्र में तो मतलब हरी मिर्ची इस वड़े पाव और कचौरी के साथ इतनी खाई जाती है जैसे कि वो कोई उसके साथ में खाने वाली कोई चीज़ है, उस तरीके से खाते हैं खूब तीखा। और ये इसमें जो मिर्ची आती है ना वो ज़्यादा तीखी भी नहीं लगती हैं, बस वो खाने में अच्छी लगती हैं, क्योंकि वो डीप फ्राई होने की वजह से सारा उसका बीजा वीजा निकल जाता है, तीखापन भी पूरा कम हो जाता है, फ्राई हो जाती है अच्छे से वो। और मोटी वाली मिर्ची होती हैं एक्चुअली, वो ज़्यादा तीखी भी नहीं होती हैं जो मोटी वाली हरी मिर्ची आती है। और Vada Pav <laughs> मतलब lockdown है, बाहर से तो कुछ आना है ही नहीं, सब घर में ही बनाना खाना है। तो आज काफ़ी दिनों बाद Vada Pav बना है घर में। बे, मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा शौक़ नहीं है, बन गया तो खा लेना है, वो वाली बात है। शुभम बड़ा शौकीन है Vada Pav का, तो मैं शुभम से पूछ रही हूँ अच्छा लग रहा है, तो शुभम कह रहा हाँ, और हस्बैंड कह रहे हैं पाव बहुत अच्छे हैं क्योंकि ये घर के हैं, उनको बाहर वाले पाव उतने अच्छे नहीं लगते हैं।
तो खाया जा रहा है Vada Pav. और जब सबको पसंद आता है तब हम लोगों को लगता है कि जो हम लोगों ने मेहनत करी है वो सफल हो गई है। और अब मैं किचन साफ़ कर रही हूँ, वो मेरा हर बार का रहता है, चाहे नाश्ता हो चाहे खाना हो, बस करते रहना है। अब दोपहर में सोचा है कि दाल चावल और रोटी बनाई जाएगी लंच टाइम पर, तो बस दोपहर का शूटिंग नहीं करूँगी मैं, शाम का शेयर करूँगी आपके साथ अपना dinnerroutine. तो मैं यहाँ पर किचन काउंटर टॉप हर कुकिंग के बाद साफ़ करती हूँ और आपको भी यही एडवाइस करना चाहती हूँ कि कुकिंग करने के बाद पूरा स्लैब ज़रूर क्लीन करें। और यहाँ पर हैंड वॉश हर बार करते ही रहना है। हैंड वॉश जितनी बार हो सके, पानी के पास गए नल के पास, कि हैंड वॉश ज़रूर करना है। और अब मैं शाम का रूटीन शेयर करूँगी जिसमें कि चाय नाश्ता सब हो चुका है शाम का। <laughs> आजकल तो घर में ही रह रहे हैं सब लोग। हस्बैंड की ड्यूटी ऐसे ऑल्टरनेट रहती है, कल उनकी ड्यूटी थी, आज जैसे उनकी ड्यूटी नहीं है, आज वो घर पर हैं। इसीलिए कल मैंने रात वाला ही dinnerroutine शेयर किया था आपके साथ, और सुबह वो नहीं थे तभी मैंने श्रीखंड दोपहर में बनाया था और श्रीखंड के साथ फिर मैंने रात वाला रूटीन शेयर किया था, पातोड़े की सब्जी ना। तो कल उनकी ड्यूटी थी, आज उनकी ड्यूटी नहीं थी, इसलिए वो घर पर थे। और फिर ये दोपहर में चाय नाश्ता होने के बाद जो पसारा फिर फैलता है, होता ही है बच्चों को साथ में, कोई शरबत बना रहा है कोई बच्चा, तो कोई दूध पी रहा है, फिर अब चाय हो रही है। ये सब करते करते फिर इकट्ठा पूरे बर्तनों का पिटारा मैंने शाम को साफ़ किया, पूरा काउंटर टॉप फिर पोछा। और ये फ्रिज से निकाली है भिंडी, जो कि भिंडी धुली हुई साफ़ ड्राई रखी हुई हैं। और साथ में मैं आज प्याज भी यूज़ करूँगी भिंडी में, क्योंकि सिर्फ bhindikisabji है, दाल के संग होती है तो कई बार मैं बिना प्याज की भिंडी बनाती हूँ। और इसको इस तरीके से हल्का सा टेढ़ा सा और थोड़े बड़े बड़े साइज़ का कट करूँगी मैं। दाल के साथ मैं अक्सर छोटी गोल गोल भिंडी काटती हूँ, लेकिन जब केवल bhindikisabji और ये है तो ऐसे खड़ी खड़ी सी भिंडी रहती है। एक भिंडी के ऐसे दो या तीन पीसेस और थोड़ा सा टेढ़ा सा काटना है, हल्का सा। तो इस तरीके की सारी भिंडी काटूंगी मैं। दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक काटे हैं मैंने और दो तीन हरी मिर्ची बारीक काटी हैं। अब चूँकि भिंडी पूरा देख देख के काटना है। और फ्रेंड्स, इन दिनों जो भी सब्जी आती है तो उससे पहले मैं गुनगुने पानी में नमक, खड़ा नमक है ना, वो दरदरा सा नमक आता है, खड़ा नमक टुकड़े वाला, वो डाल के पानी में रखती हूँ, तो उसमें सब्जी धुलती हूँ। तो इसलिए कलर देखो कितना सुंदर साफ आया है भिंडी का। और एक एक भिंडी देख देख के काटना है। कीड़े काफ़ी थे भिंडी में, काफ़ी भिंडी ख़राब थी, उनको पूरा फेंक दिया मैंने कीड़े वाली। और तेल गरम किया है कढ़ाई में, अब मैंने डाला है अजवाइन, एक चम्मच अजवाइन। मैं भिंडी हमेशा अजवाइन में ही छौंकती हूँ। और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाली है। और अब मैंने प्याज डाली है कटी हुई, मीडियम साइज़ की प्याज थी तो ऐसे बस लंबा लंबा पतला पतला कट कर लिया है। प्याज को बहुत डार्क नहीं करूँगी मैं, बस हल्का सा फ्राई करूँगी, उसका कच्चापन ख़त्म होने के लिए हल्की सी पिंक सी हो जाएगी, उसे मिक्स कर लेंगे। और अजवाइन बहुत फ़ायदेमंद होती है, बच्चों को इसी बहाने खाते हैं भिंडी के साथ में।
और हल्दी डाली है मैंने सिर्फ मसाले में। और जैसे ही तेल में हल्दी डालते हैं, मैं पहले बोलती हूँ तो फिर कलर बहुत सुंदर सा आता है तेल में गर्म होने से हल्दी का। और फिर अब डाल देंगे कटी हुई भिंडी और भिंडी डाल करके भी मिक्स कर लेंगे। तो तेल की अच्छी सी कोटिंग हो गई, ये देखिए भिंडी में, और हल्दी का कलर बहुत ही सुंदर लगता है। प्याज फ्राई हो चुकी है, सबको मिक्स करके कुछ मिनट इस तरीके से ढक देंगे। और कोई मसाले वगैरह कुछ भी नहीं डाले हमने। और फिर खोल करके देखेंगे तो भाप में ही भिंडी जो प्याज डली हुई है ना, उसका फिर भाप में पानी आता है, भिंडी भी अच्छे से पक जाती है, तुरंत पक जाती है। भिंडी वैसे भी सभी सब्जियों में सबसे जल्दी पकने वाली सब्जी होती है। और जब वो भिंडी पक जाए तो अब मैंने धनिया पाउडर डाला है एक चम्मच भर के, और लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे आधा चम्मच करीब। और मैंने दो से तीन चम्मच डाल रही हूँ मूंगफली का पाउडर। भुनी हुई मूंगफली को पाउडर बनाते हैं, थोड़ा दरदरा सा बनाते हैं, कूटना ज़्यादा अच्छा होता है, वो है मूंगफली का पाउडर। और नमक स्वाद के अनुसार डाला है, डाल करके सबको मिक्स कर लेंगे। मूंगफली पहले से भून के रखते हैं तो उसमें कुछ भी कीड़े वगैरह नहीं लगते हैं। और उसका पाउडर बना के रखो तो आप किसी भी सूखी सब्जी में या ग्रेवी वाली सब्जी में डाल सकते हैं पीनट पाउडर, उससे टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है। हालांकि ये महाराष्ट्रियन स्टाइल फ्लेवर कह सकते हैं, क्योंकि शेंगदाना कूट इसी में डालते हैं। महाराष्ट्र में ज़्यादातर सब्जियों में ड्राई सब्जी बनती है ना, तो यहाँ पर लोग डालते हैं शेंगदाने का कूट, बोलते हैं उसको शेंगदाना कूट, पीनट पाउडर डाल के मिक्स किया। अब मैंने एक लेमन का जूस निकाला है, वो डाल देंगे। अगर लेमन जूस नहीं डालना है तो आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल सकते हैं, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच। लेमन है इस समय तो मैंने वही जूस यूज़ कर लिया है। उससे एकदम ना खिली खिली सी भिंडी रहती है और हल्का सा जो आएगा ना खट्टापन, वो बहुत अच्छा लगता है। अब एक दो मिनट के लिए मैंने फिर से ढका था ताकि जो सारी चीज़ें हमने मिक्स की हैं वो सब अच्छे से कोटिंग हो जाए भाप में। और अब मैंने इंडक्शन बंद कर दिया है। इंडक्शन बंद करने के बाद अब मैं बाउल में ये सब्जी निकाल के रख दूँगी। किसी ने मुझे पूछा कि जब आप सर्व दूसरे बर्तन में निकालती हैं तो इंडक्शन में जीरो जीरो क्यों दिखता है? क्योंकि मैंने ऑफ़ कर दिया है ना, इसलिए <laughs> ऑफ़ कर दिया तभी। जब डोंगे में सब्जी पलटनी है तो उसके पहले ही इंडक्शन ऑफ कर दिया तो वो जीरो जीरो दिखेगा। <laughs> कल पूछा किसी ने। और अब मैंने आटा निकाला है थाली में, थोड़ा सा नमक डाला है सिर्फ टेस्ट के लिए ज़रा सा बिल्कुल, और पानी डाल करके आटा गूँथ रही हूँ। Bhindikisabji के साथ, ख़ास कर bhindikisabji के साथ मेरी फैमिली में सभी को paratha खाने पसंद हैं और paratha गर्म ही अच्छे लगते हैं, ठंडे कम अच्छे लगते हैं। तो इसलिए मैंने ख़ास रात में ही भिंडी बनाई है ताकि भिंडी के साथ paratha गरम-गरम सब लोग खा लेंगे।
और दोपहर में तो दाल चावल हो ही गया है। तो इसी तरीके का मेनू चल रहा है कि ब्रेकफास्ट में खाए गए Vada Pav, लंच में खा लो दाल चावल। और चूँकि हस्बैंड रोटी के शौकीन हैं इसलिए उनके लिए रोटी बना ली थी। और अब बच्चे खाएंगे bhindikisabji और paratha. तो मैं आज फिर से वही वाला कॉर्नर पे जाके सेक रही हूँ paratha, क्योंकि मुझे कल किसी ने एडवाइस किया कि आप कैरोसिन में डाल के रख दो बर्नर। मैंने डाल के रखा बर्नर कैरोसिन में दिन भर, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, वो उसी तरीके से है। एक्चुअली ये जो हमारा गैस है ना, ये ऑटोमेटिक स्टार्टर है, तो नीचे पाइपलाइन काफ़ी है, क्योंकि अपने आप ही ये जलता है, हमें उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है कुछ भी जलाने की, स्टार्ट हो जाता है अपने आप। तो इसमें लाइटर है, मतलब लाइटर अलग से यूज़ नहीं करना पड़ता। और मुझे लग रहा है इस स्टोव को करीब हो गए तो आठ साल से ऊपर ही हो गया, आठ नौ साल कहना चाहिए, और ज़्यादा अब दस भी कह सकते हैं, क्योंकि मुझे अब ऐसे याद आ रहा है कि हम सात साल पाचोरा रहे और तीन चार साल अभी भुसावल आए हुए हो गए। और जब हम पाचोरा रहते थे तब की ये गैस है, तो इस तरीके से अंदाज़ मार रही हूँ मैं। तो तब से तो कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हुई है, बस यही हो जाता है कि जिस बर्नर को मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ ना, ये पहला वाला, इसकी कभी फ्लेम कम हो जाती है, बस ये प्रॉब्लम है। और इसको अगर खोलो तो वो बड़ा ही नीचे तार वार बहुत सारे बिछे हुए हैं, पूरी नीचे जितना गैस स्टोव है ना पूरे में तामझाम फैला हुआ है। उसको देख के डर लगता है कि अपने आप कैसे कुछ करें। और अगर नीचे से रेगुलेटर बंद करके कहीं से कुछ ठोकना ठाकना भी है तो भी लगता है ना, उसमें पाइप लाइन बहुत ज़्यादा है स्टार्टर की वजह से। तो अब इसलिए मैंने खुद से कुछ नहीं किया है और हस्बैंड को बोला है कि आज करके देखिएगा, आज घर पे रहेंगे वो, तो फिर से ट्राई मारेंगे, अगर सही हो जाए तो अच्छा है, नहीं तो फिर वो गैस एजेंसी में ही बुलाती हूँ मैं उनको। एक बार बुलाया था भैया को ठीक करने के लिए, तब भी वही हुआ था कि वो पहला वाला बर्नर, बर्नर धीमा जल रहा था। साफ़ है एकदम, मैंने तो महीनों से तो बैंगन नहीं भूने, इसमें कुछ काम ही ऐसा नहीं होता है, सिर्फ रोटियां तो सेकती हूँ पहले वाले बर्नर पे, और एकदम क्लीन है, मैंने डाल के भी रखा है ना कैरोसिन में, तो एकदम साफ़ है। और फिर भी वो वही प्रॉब्लम है, मतलब बहुत लो है फ्लेम, चेक करवाना पड़ेगा। और आज हस्बैंड देखेंगे, कह रहे हैं कि अच्छा देखेंगे आज की क्या करना है, <laughs> उसका कुछ हो जाए तो अच्छा है, वरना हाथ यूँ फैला फैला करके paratha तो सेक लिए मैंने। और कैसरोल में कपड़े में एक प्लेट रखी है और अब ये paratha रख रही हूँ, क्योंकि घी में paratha सेके हुए हैं तो पूरा घी नीचे वाले कपड़े में लग जाएगा ना, फिर देसी घी की स्मेल कपड़े में बड़ी गंदी सी लगती है। तो मैंने यहाँ पर paratha भी ढक के रख दिए हैं और सब्जी तैयार है। फिर वही हैंड वॉश, जितनी बार बेसिन में गए उतनी बार हम लोगों को हैंड वॉश या करते ही रहना है ना, क्योंकि घर में है तो सैनिटाइज़र की इतनी ज़रूरत नहीं है। और अब मैंने श्रीखंड निकाला है, ये Elaichi Shrikhand इतना ज़्यादा टेस्टी बना है, बहुत अच्छा। अब दही तो रोज़ ही जमती है, अब बीच बीच में श्रीखंड भी जमते रहेंगे और रोज़ वाला श्रीखंड बनाऊंगी मैं अब नेक्स्ट टाइम पे। और श्रीखंड सबको प्लेट में निकाल के दिया है। और अब मैं भिंडी परोस रही हूँ। भिंडी एकदम खिली खिली सी बनी है, अलग अलग है एक एक भिंडी। लेमन जूस या फिर वो डालने से ना खट्टापन से बिल्कुल अलग अलग रहती है। और ज़्यादा नमक एकदम लास्ट में डालना चाहिए भिंडी में, तो उसमें चिपचिपापन नहीं होता है। और ड्राई भिंडी बनानी चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए भिंडी में, तब वो अच्छे से फ्राई होती है।
और बस सबको थाली लगा रही हूँ, सब लोगों को खाने का टाइम हो गया है। कल किसी ने पूछा था कि टाइम अभिलाषा बताया करें, तो डिनर टाइम हमारे यहाँ ना आठ से साढ़े आठ के बीच का होता है, बिल्कुल फिक्स टाइम है। और नाश्ता इन दिनों वही हो रहा है, रामायण आ रही होती है नौ बजे के बाद दस दस तक मतलब नाश्ता हो जाता है। दोपहर में दो बजे लंच है और ये इस टाइम सब लोग डिनर कर रहे हैं। एट थर्टी सिक्स है ये, जो कि हमारी घड़ी आगे भगाई गई है। दस मिनट हमारे घर की घड़ियाँ आगे रहती हैं। <laughs> रेलवे वाले लोग दौड़ा दौड़ा के रखते हैं मतलब घड़ियों को। बच्चों को भी पता है कि दस मिनट आगे, हमें भी पता है, लेकिन फिर भी घर में दस मिनट आगे रहेंगी घड़ियाँ। <laughs> तो यानी आठ छब्बीस ही हो रहा होगा। और सब लोग खा रहे हैं। भिंडी बहुत ही टेस्टी बनी है। ज़्यादातर मैं प्याज नहीं डालती हूँ, आज डाली है मैंने, तो थोड़ा टेस्ट एकदम चेंज लगने लगता है, क्योंकि हमेशा मैं सिंपल भिंडी छौंकती हूँ सूखे मसालों के साथ वाली, क्योंकि अक्सर दाल के साथ बनती है भिंडी। टिफ़िन के लिए रहती है सुबह सुबह, तो हमारे यहाँ सुबह टिफ़िन रहते हैं तो ठंडी भिंडी रहती है बच्चों को, तो गर्म भिंडी खाने का मौका तभी होता है जब घर में सब लोग साथ में खा रहे होते हैं। और शुभम को तो पसंद है भिंडी। भिंडी मुझे लग रहा है ज़्यादातर सभी बच्चों को पसंद होती है। भिंडी की कोई शिकायत बच्चे नहीं करते हैं घरों में, भिंडी हर बच्चे की फेवरेट होती है। और श्रीखंड सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है, मतलब दोनों बच्चे भी कह रहे हैं अब आप श्रीखंड फिर से बनाना, क्योंकि अब ख़त्म हो गया ना डब्बे में इसलिए, और अब फिर से बनाऊंगी। एक बार बना लो तो दो बार तो खा ही सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा सा बना लें। और बस अब मैं यहाँ पर किचन क्लीनिंग कर रही हूँ। रात में भी वही होता है, खाना हुआ कि उसी समय ही मैं अपना रसोई समेट लेती हूँ, क्योंकि सुबह सो के उठो और फिर वो किचन में पूरा पसारा फैला रहता है, तो मन भी नहीं करता काम करने का, शुरुआत कहाँ से करो ये नहीं सूझता है। तो अब मैंने रोटी का कपड़ा भी धुल के फैला दिया है। मैं यहीं डालती हूँ किचन वाले कपड़े ज़्यादातर, यहीं गैस के पास ही रहता है ये बर्तन में। यहाँ पर रोटी वाला कपड़ा और काउंटर टॉप में फैला देती हूँ रात में। किचन में जो मैं कपड़े यूज़ करती हूँ ना क्लीनिंग के लिए, वो भी मैं डेली रात में ही धुलती हूँ। मेरे छोटे छोटे रुमाल हैं तीन चार, जो कि मैं किचन में क्लीनिंग में यूज़ करती हूँ, रात में धुल के उनको भी ऐसे काउंटर टॉप में फैला <laughs> देती हूँ, तो फिर सुबह वो एकदम सूखे मिलते हैं। रोज़ का रोज़ मेरा वही रूटीन में है। और बस आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। कल फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, stay.